गाइस आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा How to add music to the windows media player library के आप windows media player library के अंदर music कैसे add कर सकते है windows 11 या windows 10 operating system के अंदर सबसे पहले गाइस आपने अपने windows के अंदर जाना है search में अपने windows 10 या windows 11 के search में and search में जाने के बाद आपने यहां पर search करना है windows media player ठीक है and then आपने यहां पर windows media player को open कर लेना है like this ठीक है open कर लेने के बाद आप यहां पर आपके बास आएगा custom setting या standard setting तो आपने यहां पर standard setting को select करना है and then आपने इसको finish कर लेना है ठीक है फिनिश कर लेने के बाद आपके पास Windows Media Player ओपन हो जाएगा तो आप यहां पर गाईज म्यूजिक एड़ करने के लिए आपने क्या करना है अपने जाना है और्गनाईस पे ठीक है और्गनाईस पे जाने के बाद गाईज अब यहां पर आपको option मिलेगा manage libraries के अंदर music का तो आपने music के उपर क्लिक करना है and click कर लेने के बाद गाईज आपके पास यह Windows ओपन हो जाएगी तो आपने यहां पर add के उपर क्लिक करना है and then अपने computer या अपने laptop से अपने music folder को choose कर लेना है ठीक है so मैं desktop से इस music folder को add करना चाहता हूँ तो मैं desktop पर जाता हूँ and then मैं इस folder को select करके इसको ok कर देता हूँ ok करने के बाद गाईज आप यहां पर देख सकते है कि मेरे पास उस music folder के अंदर एक song है जो के यहां पर show हो रहा है so that's it guys and this is how you can add music to the windows media player please video को like कर दीजिएगा channel को भी subscribe कर दीजिएगा and I will see you in the next video till then take care and goodbye